नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Indian Renewable Energy Development Agency Limited, जिसको हम IREDA के नाम से जानते हैं। ये स्टॉक 222 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 3.11% का डाउन मूव दिया था। मार्केट कैप हो गया है 59,576 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 75% है। डिविडेंड ये स्टॉक देता नहीं है एंड फेस वैल्यू इसकी 10 है। अभी के लिए स्टॉक 50 डीएमए के नीचे एंड 200 डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है। पी रेशियो काफ़ी अच्छे तरीके से करेक्ट हो चुकी है, मीडियम से छोटू सी ऊपर है फाइव इयर्स के टाइम स्पेन पे एंड वन मंथ पे थोड़ी सी नीचे है, तो पी काफ़ी अच्छी स्टेज पे है। सेल्स एंड मार्जिन की बात करें, ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन हमारा 100 पे इंटैक्ट है एंड नेट प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा सा डाइव डाउन किया था, बट सेल्स जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर इंक्रीज करी थी। अभी के लिए ओके, सो इसका ना रिजल्ट भी आया था एंड वो एक बार चेक कर लेते हैं। तो रिजल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं आया है, बट सस्टेन करना भी बहुत बड़ी बात होती है एंड सस्टेन करने के साथ साथ इसने थोड़ा सा जंप भी दिखाया है। तो बेसिकली यहाँ पे फाइनेंसिंग प्रॉफिट थोड़ा कम आया था quarter on quarter and year on year तो काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिला था, क्वार्टर ऑन क्वार्टर कम था। एंड बेसिकली ये जो कंपनी है एनर्जी के सेक्टर की है बट फाइनेंस की है ये कंपनी, तो मुझे लगता है कि उस तरह से अगर देखें तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा डाउन जंप देखने को मिला है। हालांकि हमें टैक्स एंड एवरीथिंग सारा कुछ कर करा के नेट प्रॉफिट जो है उसमें जंप देखने को मिला है फोर करोड़ का एंड जो अर्निंग पर शेयर है वो भी एक पैसा ऊपर ही रहा है। बट फिर भी अगर देखा जाए तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा बहुत अच्छा रिजल्ट इसको नहीं बोल सकते। ईयर ऑन ईयर तो काफ़ी अच्छा आया है बट क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसको बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं बोल सकते। तो ये भी एक रीज़न रहा होगा कि थोड़ा सा ये स्टॉक डाउन है। अभी के लिए शेयर होल्डिंग पैटर्न का चेंज देख लेते हैं। तो प्रमोटर की सॉरी एफ आई आईज की 75% इंटैक्ट है and F I I am so sorry, तो प्रमोटर्स की बेसिकली 75% इंटैक्ट है एंड एफ आई आईज ने अपनी होल्डिंग यहाँ पे कम करी है, डी आई आईज ने भी अपनी होल्डिंग कम करी है एंड जो पब्लिक के पास पहले पिछले जून के क्वार्टर में 21.87% था, अभी पब्लिक के पास 22.62% है and number of share holders यहाँ पे 4 लैक्स के आसपास बढ़ते हुए दिखाई ऑफकोर्स दिए हैं। तो ये नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स बढ़ना एक अच्छी बात है, प्रमोटर की होल्डिंग सेम है ये अच्छी बात है। ये जो दोनों चीज़ें कम हुई हैं ये बहुत ज़्यादा अच्छी बात नहीं है, बट ओके, क्योंकि देख अगर वैसे देखा जाए तो यहाँ पे तो जून के क्वार्टर में बढ़ी थी एंड फिर कम हो गई थी। स्टार्टिंग में काफ़ी अच्छी इनकी होल्डिंग थी डी आई आईज़ की एंड उसके बाद इनकी होल्डिंग कम ही होती जा रही है, तो ये एक अच्छा साइन नहीं है। अभी के लिए चलते हैं हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए, सबसे पहले तो हमने ये चैनल बनाया हुआ था एंड चैनल के अंदर ही ये स्टॉक ट्रेड कर रहा था अभी के लिए। और ये चैनल कब बना था? जनवरी से स्टार्ट हुआ था ये चैनल बनना एंड ये स्टॉक कब लिस्ट हुआ था? नवंबर के लास्ट वीक में लिस्ट हुआ था एंड नवंबर के एंड में ही बेसिकली लिस्ट हुआ था एंड जनवरी से ये अप ट्रेंड में ही है स्टॉक। अगर देखा जाए उस तरीके से थोड़े बहुत अप्स एंड डाउन्स के साथ काफ़ी अच्छे इसने मूव्स दिए हैं एंड काफ़ी अच्छा इसने गेन करवाया है अपने इन्वेस्टर्स को। तो अभी के लिए स्टॉक जो है काफ़ी रेस्टिंग पोजीशन में भी बोल सकते हैं, थोड़ी सी करेक्शन में भी बोल सकते हैं। बेसिकली साइडवेज स्टॉक ज़्यादा देखा गया है। तो इसने हाई जो लगाया था, उसने हाई लगाया था 310 का। आ, देख लेते हैं एक बार 300 एंड यस 310 का हाई लगाया था। उसके बाद स्टॉक अभी 221.50 पे ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन तो ऑफकोर्स देखने को मिली है, साइडवेज बिल्कुल भी नहीं बोल सकते, अगर वैसे कर ले तो, तो हो ही जाएगा, बट करेक्शन ऑफकोर्स देखने को मिली है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिली है। तो अभी के लिए ये साइडवेज कब से है, सितंबर फर्स्ट वीक से ये थोड़ा सा साइडवेज है। एंड ये जो इसका पिवट है, जो अभी इसका पिवट बना है, उसको ये ब्रेक नहीं कर पा रहा है। कभी सपोर्ट बना रहा है, कभी रेजिस्टेंस बना रहा है, बट उसी के आसपास ही घूमे जा रहा है। तो इसने ब्रेक किया था टेंथ अक्टूबर को and eighth, ninth and tenth को इसने काफ़ी अच्छे मूव दिए थे। उसके बाद इसको फिर से यहाँ पे डॉजी मिल गया एंड डॉजी थोड़ा सा ट्रेंड रिवर्सल भी होता है, बट इतना बुलिश कोई रन मिला नहीं था कि ये मिल जाता। बट येस यहाँ पे इंडिकेशन क्लियर थी क्योंकि ये इसको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बना के जाता। ट्रेड ट्रेडिंग के रूल से अगर देखें तो येस यहाँ पे सेलिंग का ऑफ कोर्स बनता था। तो अभी के लिए अगर हम देखें तो हमें जो इलेवेंथ को मिला है टू पॉइंट वन सेवन परसेंट का डाउन मूव मिला है एंड आज हमें three point one one percent का डाउन मूव मिला है, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग डाउन मूव है। एंड इस स्टॉक ने चैनल के बाहर, जो मेजर अप ट्रेंड का चैनल था, उसके चैनल चैनल के बाहर क्लोजिंग दी है एंड अपने सपोर्ट वन पे भी इसने क्लोजिंग दी। अपने सपोर्ट वन से रिवर्सल लेके आया, बहुत छोटू सी ऊपर क्लोजिंग दी है, बट यस अपने सपोर्ट वन पे इसने क्लोजिंग दी है। तो अभी के लिए मुझे ये लगता है कि सबसे पहले तो कंफर्मेशन कैंडल का वेट करें कि इस चैनल को, ये जो डाउन ट्रेंड का चैनल बना है, इसको ये ब्रेक करे एंड दूसरा चैनल के अंदर ये क्लोजिंग दे। तो बेसिकली यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा, तो मैं इसका कलर जो है वो कर देती हूँ ग्रीन, सो that कि कंफ्यूजन ना हो ज़्यादा। तो बेसिकली यस, तो ब्लू वाला जो चैनल है इसके अंदर इसकी एंट्री रहनी चाहिए, ग्रीन वाले चैनल के बाहर इसकी क्लोजिंग, बेसिकली इसकी एंट्री नहीं, सॉरी क्लोजिंग रहनी चाहिए। एंड पिवट को जैसे ही ये ब्रेक करके सस्टेन करेगा, तो बेसिकली पिवट भी नहीं है इसके रेजिस्टेंस, इसके रेजिस्टेंस है 235, 236 की लगा के चलते हैं, उसके ऊपर ये सस्टेन करेगा तो मुझे लगता है कि यहाँ पे एंट्री काफ़ी अच्छे तरीके से कंफर्मेशन के साथ बनाई जा सकती है। उससे पहले मुझे एंट्री का यहाँ पे कोई पॉइंट नहीं लगता। बहुत डाइसी है, बहुत रिस्की है, तो उस चीज़ का ध्यान में रख के चलें। एक चीज़ और मेंशन करना चाहूँगी कि ये जैसे ही अपने चैनल के एज पे जाता है तो रिवर्सल ये ज़रूर देता है, काफ़ी अच्छे मूव देता है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के मूव देता है, बट कंफर्मेशन कैंडल के बिना कोई भी टारगेट लेके चलना संभव नहीं है। तो मैं यही बोलूँगी कंफर्मेशन कैंडल का वेट करके चलें। अभी के लिए R S I forty three point nine zero पे है, सपोर्ट आर एस आई के पास ज़रूर है, रिवर्सल ले लेती है तो बड़ी अच्छी बात है। स्टॉप लॉस ज़रूर लेके चले क्योंकि अगर ये थोड़ा थोड़ा सा अगर इसने थ्री ब्लैक रोज बना दिए तो ये हो सकता है कि 206 के आसपास भी हमें ट्रेड करता हुआ दिखे। अभी के लिए क्योंकि हम काफ़ी टाइम के बाद ये बना रहे हैं वीडियो, तो इसको एक बार थोड़ा सा वीकली चार्ट को एनालाइज करते हैं। इस वीक का तो एक ही दिन हुआ है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता इस कैंडल का, हम इग्नोर करके चलेंगे।
आ, तो अभी के लिए ये जो कैंडल बनी है लास्ट वीक में, ये मुझे हैमर लग रहा है और ये काफ़ी अच्छा रिवर्सल पॉइंट भी हो सकता है। 3.14% का अप मूव भी मिला है लास्ट वीक में, तो मुझे लगता है ये रिवर्सल पॉइंट ज़रूर हो सकता है, बट कंफर्मेशन कैंडल लेके चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आर एस आई 54.51 पे है, आर एस आई काफ़ी अच्छी स्टेज पे है, बट यस, अ, 60 से नीचे है, तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा साइडवेज, अ, हो सकता है मार्केट जाए, तो अभी के लिए थोड़ा सा उस चीज़ का ध्यान में रख के चले। चलते हैं बी एस ई पे। बी एस ई पे सबसे पहले तो इसका प्राइस बैंड जो है 20% का है and A S M long term stage 1 पे है ये। एंड आई थिंक ट्वेंटी सितंबर को, यस ट्वेंटी सितंबर को ये गया है। तो एक और स्टॉक भी था, आई फॉरगॉट द नेम, हुडको आई थिंक, वो भी ट्वेंटी सितंबर के आसपास ही, uh, A S M, uh, long term stage four पे, uh, सॉरी स्टेज 1 पे गया था। एंड उम्मीद करती हूँ कि इस वीक में शायद इन ये दोनों निकल जाएंगे, सॉरी, uh, यहाँ पे आना था, तो उम्मीद करती हूँ इस वीक के इस फ्राइडे तक हो सकता है कि निकल जाएं ये सर्विलांस से। अभी के लिए प्राइस बैंड इसका 20% का है एंड न्यूज़ एज सच कोई नहीं है मेजर वाली जो कि इसके प्राइस बैंड प्राइस के अप या डाउन में किसी तरीके की मदद करेगी। डिलीवरी परसेंटेज 38.91% गया है, मतलब 40% का डिलीवरी परसेंटेज गया है। तो डिलीवरी परसेंटेज जिस तरीके का डाउन मूव मिला है मुझे थोड़ा अच्छा भी लग रहा है, अब बुरा तो बिल्कुल भी नहीं बोल सकते 40% का डिलीवरी परसेंटेज। तो यहाँ पे बस एक रिवर्सल मिलने के चांसेस ऑफ कोर्स हैं, बट थोड़ा सा कंफर्मेशन कैंडल लेके चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। रेस्ट अभी मैं कोई टारगेट नहीं लेके चल रही, एक बार कंफर्मेशन कैंडल मिले हमें ये स्टॉक 136 के ऊपर सस्टेन करके दिखाए, उसके बाद हम कुछ यहाँ पे एंट्री पॉइंट की बात कर सकते हैं। तो आ, ये मेरी एनालिसिस है, बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।